बिस्विल्य ग्माल रोइसे Salam alikum जिम का कहना है कि अगर आप किसी को एक डॉलर देना चाहते हैं तो उसे एक ना दें उसे दो डॉलर दें जिम की भयान करदा कहाणी कुछ दें कि अगर आप कही खाना खा दें जाते हैं और आपके पास तीन डॉलर है तो आप सिर्फ एक डॉलर का खाना ओर्डर करें और दो डॉलर वेटर को टिक देने जब अब दोबारा उसी होटल में जाएंगे तो उस वेटर की तरफ से आपको जो वेलकम होगा उसकी आंखों में जो चमक होगी उसकी जो आपकी तरफ समाइल होगी वो बयान नहीं की जा सकती और उससे आपको वो खुशी मिलेगी जो अलफास में तो समोई नहीं जा सकती जिनका यह ख्याल है कि अगर आपको देना है तो जादा दे अगर आपको कोशश करनी है तो जादा करें अगर आपको माफ करना है तो एक दफ़ा नहीं जादा दफ़ा करें अगर आपको किसी का शुक्री आदा करना है तो एक दफ़ा नहीं जादा दफ़ा करें अगर किसी की तारीफ करनी है तो एक दफ़ा नहीं जादा दफ़ा करें जिन का ख्याल है कि अता करने में कंजूसी नहीं करें खुले दिल से दें तो खुले दिल से वापस आएगा महमान नमाती करनी है तो खुले दिल से करें दोस्ती करनी है तो खुले दिल से करें उस्ताद बनने है तो बड़े उस्ताद बने जो भी करने एक डॉलर का नी टोड़ और दूग ना करके करने क्योंकि उसने जब वापस आना है तो उसने कही गुना वापस होके आना है So, इसी की मदद करते हुए कजोसी नहीं करें किसी का ख़याल रखते हुए कजोसी नहीं करें और इसका फाइदा आपकी जाद को होगा डॉलर बचाएं नहीं बचट करने से कोई अमीर नहीं होता और बचट करने से किसी के पास पैसे जबानी होते मदद करने से आपकी भी मदद हो जाएगी यहां भी वहां भी तांक यू वेल पच